Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Hathway केबल्स के बारे में। स्टॉक के बारे में बात करने से पहले, स्टॉक का एनालिसिस करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको एक बार ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है चैनल को तो एक बार पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई स्टॉक है तो उसका अगर टारगेट प्राइस आपको चेक करना चाहते हैं, उसका टारगेट प्राइस कौन सा टारगेट प्राइस पे आपको निकलना है वो चेक करना चाहते हैं, वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। उसमें हर एक स्टॉक का डिटेल एनालिसिस किया हुआ है। तो वो स्टॉक को अगर लेके चलना है आपको लॉन्ग टर्म के लिए लेके चलना है या तो फिर swing trade के लिए लेके चलना है, तो वहीं से आपको एक बेसिक एक नॉलेज मिल जाएगा। तो वो स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म के लिए लेना है या तो फिर swing trade के लिए लेना है वो लेके चल सकते हैं। फ्रेंड्स और एक चीज़ है, तो अगर आप Stock Market में थोड़ा सा खुद का एनालिसिस करना चाहते हैं, जैसे कि मूविंग एवरेज कैसे सेट करते हैं, स्क्रीनर स्क्रीनर से कैसे हम अच्छा सा स्टॉक ढूंढते हैं, वो सारे चीज़ के लिए आप एक बार प्लेलिस्ट में ज़रूर विजिट कर लीजिए। तो यहाँ पे दोनों फोल्डर अलग से बनाया हुआ है, जैसे कि जैसे कि ट्रेडिंग व्यू ट्यूटोरियल है, यहाँ पे ZERODHA यूजर के लिए अलग वीडियो बनाया हुआ है। ये वीडियो जरूर देख के आप बढ़िया से सीख सकते हैं अगर Stock Market में आप न्यूली एंटर किए हैं। उसके अलावा यहाँ पे पोर्टफोलियो रिव्यू आप जरूर देख लीजिए, यहाँ पे काफ़ी सारा पोर्टफोलियो रिव्यू किया हुआ है। इसमें काफ़ी सारा मिस्टेक ऐसा भी पोर्टफोलियो है और कहाँ पे बहुत सारा अच्छा पोर्टफोलियो है जो कि उन्होंने बहुत बढ़िया से पोर्टफोलियो बनाया है। ठीक है, ये वीडियो देख के आप जरूर सीख सकते हैं। ठीक है, अभी चलिए सारे वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप क्लिक करके भी देख, देख सकते हैं। अभी चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स अगर आज के दिन का हम बात करें तो यहाँ पे आज के 26 तारीख के डेट पे एक 2.9 परसेंटेज का यहाँ पे मार्केट में भारी गिरावट देखने को मिला है, जो कि 500 पॉइंट्स जो निफ्टी में है। तो इसी हिसाब से निफ्टी का जो क्लोजिंग हुआ है 17,026 के पास में क्लोजिंग हुआ है। तो अभी इस टाइम पे हमें क्या करना है वो सारे चीज़ के बारे में डिटेल्सली एनालिसिस करेंगे। अभी अगर हम देखते हैं ओनली आज के दिन में फार्मा इंडस्ट्री जो कि ग्रीन में था और बाकी सारे इंडस्ट्री में प्रेशर में था। अगर हम देखें मेटालिक इंडस्ट्री के बारे में तो बहुत प्रेशर में था। जेएसडब्ल्यू में देखिए माइनस सेवन परसेंट का गिरावट है, टाटा मोटर्स में माइनस सिक्स परसेंट का गिरावट है, हिंडाल्को में माइनस सिक्स परसेंट का गिरावट है, अदानी पोर्ट में माइनस सिक्स परसेंट का गिरावट है। तो अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे पॉजिटिव में ओनली सिप्ला और यहाँ पे डॉक्टर रेड्डी लैब में अच्छा सा गेन दिखा है और यहाँ पे डीवीएस लैब है। तो अभी 46 स्टॉक जो है डिक्लाइन में था निफ्टी के हिसाब से। अभी अगर 4 स्टॉक ओनली यहाँ पे ग्रीन में था, इस हिसाब से अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे देखते हैं गिरावट में, तो अभी देखिए यहाँ पे एफ आई आई हमेशा सेल करके अभी निकल रहे हैं। अभी अगर देखेंगे आज 26 तारीख का डेट पे एफ आई आई ने बाय किए हैं 6,588 और सेल किए हैं यहाँ पे 12,374 करोड़। ये वैल्यू जो है करोड़ में ही, तो इस हिसाब से minus five thousand seven hundred crore मतलब बिकवाली हुआ है 5,700 करोड़ का बिकवाली हुआ है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे डीआई ने डीआई ने यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा बाइंग किए हैं, तो मतलब 9,300 करोड़ का बाइंग किए हैं। सेलिंग का अगर देखेंगे तो यहाँ पे 7,000 करोड़ का सेलिंग हुआ है। नेट बाइंग जो हुआ है यहाँ पे 2,300 करोड़ का नेट बाइंग हुआ है डीआई में। तो यहाँ पे अगर हम डाटा देखते हैं यहाँ पे कैश मार्केट का डाटा अगर देखते हैं, यहाँ पे एफ I हर एक मंथ इस मंथ में बढ़िया मतलब सेलिंग कर रहे हैं। इस मंथ में अगर हम देखेंगे डाटा तो यहाँ पे सेलिंग हो रहा है। यहाँ पे देखिए 26 को यहाँ पे ग्रॉस परचेज किए ओनली six thousand six thousand five hundred eighty eight. अगर हम ग्रॉस सेल की बात करेंगे यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ का सेल्स हुआ है। तो इस हिसाब से यहाँ पे सेल किए हैं तो मतलब five thousand seven hundred eighty five crore का है। अगर हम ट्वेंटी फिफ्थ की बात करेंगे यहाँ पे टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड, उसके बाद में ट्वेंटी फोर की बात करेंगे तो यहाँ पे फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड। इसी हिसाब से इस मंथ में एफ I ने यहाँ पे सेलिंग किया है ज़बरदस्त। अगर हम देखेंगे बाइंग की बात करेंगे, यहाँ पे दो तारीख को एक बाइंग थे किए थे टू फोर्टी फोर करोड़ का ग्रॉस नेट बाइंग। उसके बाद में अगर देखेंगे बारह तारीख को फाइव हंड्रेड इलेवन करोड़ का नेट बाइंग था। उसके बाद में पंद्रह तारीख को चार सौ चौबीस करोड़ का नेट बाइंग था। और बाकी सब दिन में यहाँ पे इस मंथ में सेलिंग किया हुआ है। अगर हम देखेंगे तो इस मंथ में इकतीस हज़ार करोड़ का सेलिंग हुआ है। और यहाँ पे डी I A का नेट बाइंग देखेंगे, यहाँ पे वो बीस बीस हज़ार करोड़ का यहाँ पे बाइंग किए हैं। तो ये सारा चीज़ जो है आप मनी कंट्रोल से आके ज़रूर देख सकते हैं, मनी कंट्रोल में आके ये सारा चीज़ चेक कर सकते हैं। तो अभी चलिए स्टार्ट करते हैं Hathway केबल्स के बारे में। अगर आज के दिन में हम बात करेंगे Hathway केबल्स के बारे में, फ्रेंड्स Hathway केबल में आज के दिन में एक फोर परसेंटेज का गिरावट है, जो कि स्टॉक का प्राइस अभी 20.7 के पास में आ चुका है। अगर आज के दिन का अगर हम डिलीवरी भी स्टॉक में देखें तो ये स्टॉक में 48 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, जो कि 38 लाख क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है। यहाँ पे 18 लाख क्वांटिटी उठाया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर इसी हिसाब से अगर हम एक बार इसका फंडामेंटल चेक कर लेंगे तो कंपनी का जो डाटा है यहाँ पे मार्केट कैप है 3600 करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का। अगर हम डेट की बात कर रहे हैं, कंपनी डेट फ्री कंपनी है, प्रमोटर प्लेज जीरो भी है। अगर हम ऑल टाइम हाई की बात करते हैं इस स्टॉक में, जो कि stock price all time high 77 के पास में है। अभी करंट मार्केट प्राइस जो चल रहा है तो यहाँ पे करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 20.7 के पास में चल रहा है। तो इसी हिसाब से ये जो स्टॉक है एक स्मॉल कैप है। अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट की बात कर रहे हैं तो क्वार्टरली रिजल्ट में यहाँ पे अगर आप सेल्स की बात करेंगे तो यहाँ पे लास्ट सितंबर में 431 करोड़ का सेल्स था। अभी का अगर सेल्स देखते हैं यहाँ पे 448 करोड़ का सेल्स है। तो सेल्स में तो इंप्रूवमेंट हुआ है, जैसे कि फ्लैट भी देखा जाएगा क्योंकि काफ़ी मंथ से फ्लैट चल रहा है सेल्स में। तो लेकिन अगर हम प्रॉफिट की बात कर रहे हैं, प्रॉफिट पहले नेगेटिव में था। देखिए ये सारा जो था नेगेटिव डाटा था, अभी यहाँ पे प्रॉफिट एक पॉजिटिव में आ चुका है। तो लेकिन यहाँ पे एक 19 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है, जो कि पिछला हर एक क्वार्टर में एक 50 करोड़ 70 करोड़ इस हिसाब से था। अभी इसमें 19 करोड़ का प्रॉफिट आया है। तो ठीक है ना, तो यहाँ पे इस हिसाब से थोड़ा सा नेक्स्ट एक दो क्वार्टर हमें बिल्कुल इंतजार करना पड़ेगा, कोई एक क्वार्टर को देख के हमें जज नहीं करना है।
अभी देखिए नेट प्रॉफिट की बात हम जहाँ पे कर रहे हैं, पिछला अगर 10 साल का भी डाटा देखेंगे 2010 से लेके 2020 तक का, यहाँ पे सॉरी 19 तक का, यहाँ पे profit net profit minus negative में आया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे नेगेटिव डाटा था, तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे पहली बार 2020 में 104 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, उसके बाद में दो सौ तिरपन करोड़ का प्रॉफिट हुआ, उसके बाद में 200 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। यहाँ पे पॉजिटिव डाटा आते जा रहा है, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से अगर इस चीज़ का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे एक पॉजिटिव साइन निकल करके आता है, कंपनी एक बढ़िया सा इंप्रूवमेंट आगे नजर आ, आ सकता है, बढ़िया सा इंप्रूवमेंट हो सकता है। लेकिन ये स्टॉक को हमें लेना किस चीज़ के लिए है, swing trade के लिए लेना है या तो फिर लॉन्ग टर्म के लिए लेना है, उसके लिए आप वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिए। अभी अगर हम बात करेंगे यहाँ पे रिजर्व की बात करेंगे तो रिजर्व देखिए 2010 को यहाँ पे रिजर्व था 738 करोड़ का। इस हिसाब से रिजर्व बढ़ते हुए अभी यहाँ पे रिजर्व तो यहाँ पे 1000 करोड़ तक जा चुका था, उसके बाद में यहाँ पे थोड़ा इम्पैक्ट पड़ा तो यहाँ पे 626 करोड़ तक आ चुका था। तो उसके बाद में यहाँ पे 3712 करोड़ अभी हो चुका है रिजर्व सितंबर में। तो इस हिसाब से अगर हम बोरोइंग देखेंगे, यहाँ पे कंपनी में बोरोइंग हमेशा बढ़ते जा रहा था। अगर हम लास्ट डाटा देखेंगे, लास्ट डाटा में हमेशा बोरोइंग बढ़ते जा रहा था। लेकिन अगर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बोरोइंग बिल्कुल जीरो हो चुका है, मतलब बिल्कुल इनका डेट पे हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे कंपनी ने पूरा डेट पे कर चुके हैं। तो अगर हम यहाँ पे इन्वेस्टर प्रमोटर का होल्डिंग अगर एक बार जाके देख लें, आपको मैंने पहले भी कई बार बताया हूँ, यहाँ पे हमें इस चीज़ के लिए एक पॉजिटिव डाटा निकल करके आता है। अगर आप जाके यहाँ पे देखेंगे प्रमोटर के पास में 75% का स्टेक है। अगर हम एफ I का बात करते हैं, यहाँ पे एफ I अपना स्टेक इंक्रीज करते जा रहे हैं। यहाँ पे two percent, two point four percent का एफ I के पास में था, डी I के पास में three point two eight percentage का था। अगर हम सॉरी एफ I के पास में मार्च का क्वार्टर में, अगर हम जून का क्वार्टर में देखते हैं यहाँ पे 5.8% का हिस्सा था। अगर यहाँ पे सितंबर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे 6.2% का हिस्सा है एफ I के पास में। जहाँ पे एफ I कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं वो कंपनी को बढ़िया से रिसर्च करके, उनके पास में रिसर्च टीम होता है, बढ़िया सा रिसर्च करके वो अपना स्टेक वहाँ पे इंक्रीज करते हैं। तो इस हिसाब से यहाँ पे एक अच्छा सा नज़र आ रहा है जो कि कंपनी आगे आने वाले दिनों में बहुत अच्छा सा एक बढ़िया सा ग्रोथ दे सकता है, क्योंकि यहाँ पे डेट फ्री भी हो चुका है और प्रॉफिटेबल भी आ चुका है कंपनी के हिसाब से। अगर हम प्रमोटर का होल्डिंग देखेंगे यहाँ पे और बढ़िया सा डाटा निकल करके आता है। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जियो के पास में इनके स्टेक आ चुका है, तो मतलब जियो अभी कंट्रोल में है। अभी देखिए यहाँ पे जियो के पास में 31% का है, यहाँ पे भी 12% है, वही जियो का ही है, जियो केबल का 9% है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे रिलायंस के पास में है एक बढ़िया सा होल्डिंग है, 50% का होल्डिंग जो है रिलायंस के पास में आ चुका है। तो इस हिसाब से जब रिलायंस इंडस्ट्रीज का होल्डिंग यहाँ पे 50% है तो ये स्टॉक में कभी भी एक बढ़िया सा एक अच्छा सा एक जंप हो सकता है। अगर हम इसी टाइम पे अगर थोड़ा सा पेशेंस के साथ में इसी स्टॉक में अगर इन्वेस्टमेंट करें तो कौन सा लेवल पर करना है मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। अगर इस, इसी स्टॉक में एक इन्वेस्टमेंट करके एक शांत की तरह हम बैठे रहे ये स्टॉक में, हो सकता है हमें आने वाले दिनों में एक बढ़िया सा एक अच्छा सा गेन मिल सकता है। लेकिन किसी के पोर्टफोलियो में अगर ये स्टॉक है तो उनको मैं ज़रूर बताना चाहूँगा, तो ये स्टॉक को बिल्कुल होल्ड करना है आपको, ठीक है। और कौन सा टारगेट प्राइस तक होल्ड करना है वो भी हम चार्ट पैटर्न में जरूर देखने की कोशिश करेंगे। <clears throat> फ्रेंड्स देखिए, अभी अभी पूरा मार्केट में गिरावट चल रहा है, उसके लिए आपको बिल्कुल ऐसा पैनिक होके स्टॉक को बिल्कुल सेल मत कीजिए, क्योंकि जहाँ पे हम गेन मतलब अच्छा सा एक प्रॉफिट करने के लिए Stock Market में आए हैं, अगर हम लॉस करके निकल जाएंगे तो फिर ये ठीक नहीं होगा, ठीक है। हम पेशेंस के साथ में अगर Stock Market में बने रहेंगे तो अच्छा सा गेन ले सकते हैं। जहाँ पे हम आरएसआई की बात करते हैं, आरएसआई अभी 40 के पास में पहुंच चुका है स्टॉक में, ठीक है। अगर आपको आरएसआई कैसे रीड करना है फ्रेंड्स, अगर आपको पता नहीं है तो आप बिल्कुल यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आरएसआई कैसे रीड करना है वो सबका वीडियो है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे प्ले प्ले ऑल के ऊपर, उसके बाद में देख सकते हैं हमने कैसे ट्रेडिंग व्यू में स्टॉक सिलेक्शन करते हैं, कैसे ये सारा पैरामीटर, टेक्निकल चार्ट पैटर्न कैसे हम मूविंग एवरेज सेट करते हैं, ये सारा कैसे हम चेक करते हैं, तो यहाँ से आपको बिल्कुल ज़रूर सीखने को मिलेगा। मूविंग एवरेज हुआ, यहाँ पे स्क्रीनर डॉट इन कैसे यूज करते हैं, आरएसआई इंडिकेटर कैसे चेक करते हैं, यहाँ से देख के बिल्कुल फ्रेंड सीख सकते हैं फ्रीली, ठीक है। अभी दो दिन की छुट्टी है, दो दिन के छुट्टी में ये ज़रूर आप ये वीडियो देख के बहुत कुछ सीख सकते हैं जो कि फ्री में है। अभी चलिए, अभी अगर देखते हैं यहाँ पे जो ये जो यहाँ पे अगर देखेंगे तो रेड कलर का जो लाइन है यहाँ पे 200 डे का मूविंग एवरेज है। अगर हम ब्लैक कलर की बात कर रहे हैं तो ब्लैक कलर सॉरी ये जो सॉरी ब्लैक कलर जो है, ब्लैक कलर 200 डे का मूविंग एवरेज है। तो यहाँ पे जो रेड कलर है, रेड कलर 100 डे का मूविंग एवरेज को शो कर रहा है। अगर हम देखते हैं ये सिंपल मूविंग एवरेज है, तो दोनों का मूविंग एवरेज से नीचे स्टॉक ट्रेड हो रहा है। तो अभी एक स्टॉक में कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है, ठीक है। अगर हम इसी हिसाब से बात करेंगे स्टॉक में अभी कितना परसेंटेज का पोटेंशियल बचा हुआ है वो एक बार जरूर देख लेते हैं। स्टॉक का जो मेन सपोर्ट है यहाँ पे काफी दिन से एक सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रहा था स्टॉक यहाँ पे, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे स्टॉक काफी दिन से यहाँ पे एक अच्छा सा सपोर्ट के पास में खड़ा था, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक स्टॉक का एक बहुत बेहतरीन सपोर्ट था, ये सपोर्ट को ऑलरेडी तोड़ चुका है। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी टाइम से एक बार सपोर्ट ले रहा था स्टॉक ने। अगर देखेंगे हाथों में यहाँ पे भी एक सपोर्ट था, यहाँ पे भी एक अच्छा सपोर्ट था, यहाँ पे भी एक सपोर्ट था, ये सपोर्ट को ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है। तो वो सपोर्ट को अभी हमें देखना नहीं है, फिर नेक्स्ट सपोर्ट कौन सा निकल करके आता है वो हमें देखना है। नेक्स्ट जो सपोर्ट है फ्रेंड्स, ये जो है ये एक बेहतरीन सपोर्ट है। आप देखेंगे ना यहाँ पे काफ़ी दिन से स्टॉक एक कंसोलिडेशन जोन में चल रहा था, काफ़ी दिन से अगर देखेंगे ये एक बढ़िया सा कंसोलिडेशन जोन में था। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन में था, ठीक है।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक कंसोलिडेशन में था, यहाँ पे एक कंसोलिडेशन में था, तो यहाँ पे भी कंसोलिडेशन में, यहाँ पे भी एक सपोर्ट लिया था, यहाँ पे भी एक सपोर्ट लिया था, यहाँ पे चार बार ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका था। उसके बाद में यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट लिया था। उसके बाद में मुझे ऐसा लग रहा है स्टॉक यहाँ पे रुक सकता है, ठीक है। ये जो है नाइनटीन रुपीज़ के पास में स्टॉक बिल्कुल सपोर्ट ले सकता है, एक बहुत बड़ा सपोर्ट है। तो इस हिसाब से अगर आपको यहाँ तक अगर वेट करना है तो वेट कर सकते हैं। अभी अगर करंट मार्केट प्राइस पे भी आप इन्वेस्टमेंट करके चलेंगे ना, आपको एक बढ़िया सा गेन मिल सकता है, ठीक है। अगर आपको टारगेट लेना है तो ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का टारगेट आ सकता है इजीली मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें ये स्टॉक को अगर बाय करके चलते हैं, आपको <clears throat> पहले अगर शॉर्ट टर्म टारगेट चाहिए, अगर पूरा शॉर्ट टर्म में एक टारगेट लेके चलना है तो आपको तो इजीली ये टारगेट मिल सकता है, कभी भी ये जो टारगेट है अचीव हो सकता है, ठीक है। अगर यहाँ तक कि आप लेके चलते हैं, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है जो कि तीन बार स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया है, तीन चार बार, तो इस हिसाब से 27 तक अगर लेके चलते हैं ये स्टॉक में पोजीशन बना के, तो आपको कितना परसेंटेज का गेन मिलता है वो एक बार देख लीजिए फ्रेंड्स। अभी का करंट मार्केट प्राइस से आपको एक थर्टी फोर परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि 27 का टारगेट पर अगर निकल जाएंगे तो अभी के हिसाब से थर्टी फोर परसेंटेज का गेन मिल सकता है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा ये प्राइस से आपको प्रॉफिट बुकिंग नहीं करना है। उसका रीज़न है क्योंकि स्टॉक इतना बड़ा सा कंसोलिडेशन लिया है और जहाँ पे प्रमोटर एक अच्छा सा एक रिलायंस के हाथ में है, तो इस हिसाब से स्टॉक का प्राइस तो एक बढ़िया सा जोन पे जा सकता है। आपको बिल्कुल ये स्टॉक को होल्ड करना है, ये लेवल तक बिल्कुल होल्ड करके चलिए जो कि 34 का लेवल है। 34.75 का लेवल आपको इजीली मिल सकता है और बहुत जल्दी भी मिल सकता है, ठीक है। अगर अभी का करंट मार्केट प्राइस से अगर हम 34 तक जाते हैं तो आपको एक सिक्स सेवनटीन सेवेंटी परसेंटेज का प्रॉफिट मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पे एक सत्तर परसेंट का प्रॉफिट मिल सकता है जो कि आपका टारगेट रहेगा 34.75। अभी अगर बाय करके चलते हैं ये 20 के प्राइस से, ठीक है, आपको 70% का प्रॉफिट मिल सकता है। ये आपको ज़्यादा दिन भी नहीं लगेगा, मुझे ऐसा लगता है ये एक साल में आपका टारगेट जरूर अचीव हो सकता है, ठीक है। लेकिन इसका अगर नेक्स्ट टारगेट की बात आप करेंगे, अगर इस स्टॉक में आप होल्डिंग करके चल सकते हैं एक साल के लिए, डेढ़ साल के लिए, तो फिर भी आपको ये 52 का रेंज आपको जरूर देखने को मिल सकता है। मैं इसको बताने का पीछे का रीजन भी मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि ये स्टॉक में अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे ये लेवल तक जा सकते हैं, नहीं तो इससे पहले भी और एक रेजिस्टेंस है जो कि बहुत बार स्टॉक ने ये, ये जगह पे रेजिस्टेंस फेस किया है, ठीक है। ये लेवल तक जरूर आप नज़र में रख सकते हैं जो कि 48 का लेवल है, ठीक है। 48.5 तक ये जो, ये जो स्टॉक है एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। देखिए यहाँ पे एक बार स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया है, ठीक है।
2017 में। उसके बाद में यहाँ पे देखिए 2018 में भी वहीं पे एक बार रेजिस्टेंस लिया है। अभी देखिए यहाँ पे 2020 में भी वहीं पे एक बार कोरोना के बाद में रेजिस्टेंस लिया है। तो इस हिसाब से मुझे लग रहा है स्टॉक यहाँ तक भी बिल्कुल जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे 48 तक भी जा सकता है, लेकिन ऐसा लगता है कि वो स्टॉक में 48 तक जाने के लिए थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है। एक साल के लिए अगर लग भी जाए, एक साल डेढ़ साल के लिए, फिर भी अगर आप स्टॉक में पोजीशन बना के होल्ड करके चलते हैं, आपको एक 137 परसेंटेज का गेन मिल सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। एक बढ़िया सा स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मार्केट में थोड़ा सा गिरावट आता है, इसमें इस स्टॉक में भी गिरावट आएगा क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक है, तो आपको होल्ड करना जरूरी है। अगर स्टॉक स्टॉक को होल्ड करने नहीं कर सकते हैं तो फिर stock market से आपको लॉस ज़रूर होगा। अगर होल्ड करेंगे तो अच्छा सा प्रॉफिट आप stock market से लेके अच्छा सा गेन ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।